फिल्म इंडस्ट्री में कास्टिंग काउच नया नहीं है। कई अभिनेत्रियां इस बात का खुलासा कर चुकी हैं कि वो कास्टिंग काउच का शिकार हो चुकी है। ये ग्लैमर की चकाचौंध से भरे Bollywood का काला सच है, जिसमें एक्ट्रेसेस को इस तरीके के घटिया काम करने के लिए मजबूर हो जाती है, जिनके लिए वो बिल्कुल भी तैयार नहीं होती। कई अभिनेत्रियां अच्छी फिल्में हाथ से निकल जाने के डर से इनके लिए तैयार हो जाती है, तो कई कास्टिंग काउच का खुलकर विरोध करती है। अगर आपने फिल्म पेज थ्री देखी होगी तो, तो आप कास्टिंग काउच से ज़रूर रिलेट कर पाएंगे। फिल्म में हाई सोसाइटी की चमक धमक के साथ इस काले सच की झलक दिखाई गई थी, जिसमें एक छोटे शहर की लड़की हीरोइन बनने के लिए आती है। जब वो फिल्म डायरेक्टर के पास काम मांगने के लिए जाती है तो वो रोल के लिए एवज उसके साथ सोने के लिए कहता है। आज हम आपको उन अभिनेत्रियों से मिलवाएंगे जो इस दर्द से गुजर चुकी है, तो चलिए जानते हैं। लेकिन उससे पहले हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। Number one, swara Bhaskar. Swara Bhaskar अक्सर बड़े मुद्दों पर आवाज़ उठाती रहती है। उन्होंने अपने साथ हुए सेक्सुअल हैरेसमेंट को लेकर भी आवाज़ बुलंद की है। स्वरा बताती है कि एक डायरेक्टर बार बार उन्हें फिल्म के सीन समझाने के नाम पर होटल में बुलाता था और नशे की हालत में समझौता करने का ऑफर देता था, लेकिन स्वरा ने इन सब के लिए मना कर दिया। Number two, Vidya Balan. Vidya Balan Bollywood में एक मंझी हुई कलाकार है। फिल्म मिशन मंगल की सफलता के बाद जब उनसे कास्टिंग काउच को लेकर सवाल किया गया तो विद्या ने कहा कि फिल्मों की दुनिया में ये आम बात है। उन्होंने बताया कि एक बार डायरेक्टर उनके पास आया और बोला कि आपसे बात करनी है। विद्या जब उसके साथ कमरे में गई तो उन्होंने दरवाज़ा आधा खुला छोड़ दिया था। इसके बाद कमरे में उसने विद्या को गलत तरीके से टच करने की कोशिश की। वो बताती है कि इस घटना से मैं एकदम हिल गई थी। नंबर थ्री, राधिका आप्टे। पैडमैन और अंधाधुन जैसी सुपरहिट फिल्म में काम कर चुकी राधिका आप्टे आज किसी पहचान के मोहताज नहीं है, लेकिन एक समय ऐसा भी था जब राधिका को भी कास्टिंग काउच का सामना करना पड़ा था। जी हाँ, हिंदी फिल्मों से राधिका तमिल, बंगाली, तेलुगु और मलयालम फिल्मों में काम किया करती थी। साउथ सिनेमा में राधिका ने अपनी एक अलग ही पहचान बना ली थी। वहीं राधिका हिंदी फिल्मों में आने का मन बना रही थी, तब उन्हें एक Bollywood फिल्म ऑफर हुई, लेकिन इस फिल्म के साथ कुछ ऐसी शर्तें रखी गई जो Bollywood के घिनौने सच को दिखाती है। राधिका ने खुद इस बात को स्वीकार करते हुए बताया था कि जब उन्हें ये फिल्म ऑफर की गई तो इसके साथ उनके सामने एक शर्त भी रखी गई और वो शर्त थी शारीरिक समझौता। जी हाँ, जिस व्यक्ति ने राधिका को यह ऑफर किया था उसने इस फिल्म के बदले राधिका के सामने शारीरिक संबंध बनाने की शर्त रखी थी। इस शर्त को सुनने के बाद बिना किसी देरी के राधिका ने फिल्म को रिजेक्ट कर दिया। नंबर फोर, kangana ranaut. कंगना वैसे तो हर तरह की मुसीबतों का सामना अकेले ही करती है, लेकिन अपने करियर के शुरुआती दौर में उन्होंने भी इस दर्द से गुजरा है। फिल्म अभिनेता आदित्य पंचोली पर यौन संबंध का आरोप लगा चुकी है। इसके अलावा तनु वेड्स मनु का ऑडिशन खत्म होने के बाद उन्हें फिल्म पाने के लिए सेक्सुअल रिलेशन बनाने के लिए कहा गया था। नंबर फाइव, शर्लिन चोपड़ा। Bollywood की खूबसूरत बोल्ड हीरोइन शर्लिन चोपड़ा भी ऐसी स्थितियों से गुजर चुकी है। फिल्म कामासूत्र थ्री डी का प्रोड्यूसर शर्लिन चोपड़ा के साथ फिल्म के लिए बार बार इंटीमेट सीन की रिहर्सल करता था ताकि उनके साथ इंटीमेट हो सके। बाद में उन्होंने इसके लिए एफ I R भी दर्ज कराई थी। नंबर सिक्स, ममता कुलकर्णी। ममता कुलकर्णी नब्बे के दशक की मशहूर अभिनेत्री है। उन्होंने फिल्म चाइना गेट के दौरान राजकुमार संतोषी पर यौन शोषण का आरोप लगाया था। इस काम देने के बदले संतोषी ने उनके साथ सोने की बात कही थी।
तो दोस्तों वैसे इन अभिनेत्रियों में से आपकी पसंदीदा अभिनेत्री कौन सी है? आप हमें उस अभिनेत्री का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही ऐसी तमाम इंटरेस्टिंग खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।